So today we'll start poem Dust of Snow. It is written by ROBERT FROST. तो जैसा कि ये जो कविता है ये बहुत ही शॉर्ट है, आप देख रहे हैं there are only eight lines in this poem, सिर्फ आठ लाइनों की ये कविता है, लेकिन जो लिखने वाले कवि हैं ROBERT FROST, वो इन आठ लाइनों में भी बहुत ही ज़्यादा एक बड़ा और इम्पॉर्टेंट मैसेज हमारे सामने देकर गए हैं। तो कविता जो है पहले हम इसको रीड करेंगे एक बार। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. अब जो कवि हैं ROBERT FROST, अब ये जो सीन पूरा दर्शाया गया है ये एक ऐसे दिन की शुरुआत है ROBERT FROST के लिए जो दिन उनका बिल्कुल अच्छा नहीं था, वो काफ़ी सैड मूड में थे, उनका मूड बिल्कुल भी अच्छा नहीं था और वो किसी ठंडी जगह पर जहाँ पर स्नोफॉल हो रहा है वहाँ पर थे। और उसी दिन उनका जो शुरुआत थी दिन की वो तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं रही, उनका दिन बहुत ख़राब था, so he was in a bad mood. और जब वो वहाँ से बर्फ़ के बीच में से गुजरते हुए जा रहे थे तभी एक पेड़ जो यहाँ पर बताया गया जिसके बारे में हमें हेमलॉक ट्री, हेमलॉक एक पेड़ होता है जिसके ऊपर सफ़ेद रंग के फूल होते हैं और ये जो पेड़ है ये पॉइजनस माना जाता है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा ये जहरीला पेड़ माना जाता है। तो ये जो पेड़ है ऑब्वियसली जब बर्फ़बारी हुई तो ये पेड़ जो था ये भी बर्फ़ से लदा हुआ था और इस पेड़ के ऊपर एक क्रो बैठा हुआ था, एक कौवा बैठा हुआ था। जब लेखक कवि जो हैं जब इस पेड़ के नीचे से वो गुजरने लगे तब इस हेमलॉक ट्री जो कि बर्फ से लदा हुआ था, ढका हुआ था, इसके ऊपर जो क्रो बैठा हुआ था उसके मूवमेंट की वजह से, अब ये इस कविता के अंदर मेंशन नहीं किया गया है कि वो क्रो वहां पर लैंड कर रहा था, यानी कि वहां बैठने के लिए आ रहा था, या फिर वहां से उड़ने की कोशिश कर रहा था, या फिर अपने आप को उस टहनी के ऊपर, उस पेड़ के ऊपर एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि बिना मूवमेंट के तो बर्फ ऊपर से गिरेगी नहीं, लेकिन ये चीज़ मेंशन नहीं की गई यहाँ पर। तो जब लेखक कवि वहाँ से गुजरते हैं तो ये जो क्रो था उसके मूवमेंट की वजह से जो स्नो थी उसकी डस्ट, यानी कि कुछ बर्फ, कुछ स्नो ऊपर से लेखक के ऊपर, कवि के ऊपर गिरती है आकर, और ये जो बर्फ का गिरना जो है यही कवि के मूड को चेंज कर देता है। यानी कि ये जो इतना सा सीन हुआ, इतनी सी जो ये हमने देखा घटना, इस घटना ने कवि के जो स्पॉइल्ड दिन था, उनका दिन कैसा था, बिल्कुल खराब था, उस स्पॉइल्ड डे को इतनी सी घटना ने बदल दिया। यानी कि लेखक जो थे, कवि जो थे, वो काफ़ी खुश हुए इस चीज़ से, उनको काफ़ी अच्छा लगा और उनका मूड जो था, जो बिल्कुल ऑफ था, बिल्कुल एकदम डल मूड था, वो एकदम फिर से ठीक हो गया। अब आगे जो कवि है वो लिखते हैं, has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had ruined. और इतनी सी घटना ने लेखक कवि के दिन को चेंज कर दिया, उनके मूड को चेंज कर दिया और उनका जो दिन था वो ऑलरेडी र्यूड, र्यूड मतलब जो कि ऑलरेडी उन्होंने स्पॉइल कर दिया था, यानी कि वो दिन उनका आधे से ज़्यादा तो ख़राब कर दिया था। वो दिन खराब हुआ था वो तो ठीक है, लेकिन जो बचा हुआ दिन था, इस घटना के बाद का जो दिन था, वो उनका काफ़ी अच्छा गुजरा क्योंकि उनके मूड में काफ़ी बदलाव आ गया था। अब एक्चुअल में इस कविता के अंदर कोई बहुत ज़्यादा डीप चीज़ लिखी नहीं गई है, लेकिन अगर हम ढूँढने जाएं तो इसमें बहुत अच्छी चीज़ हमें मिलेगी। अब यहाँ पर क्रो और हेमलॉक ट्री जो है ये दोनों ही नेगेटिविटी का साइन है, यानी कि ये दोनों ही नेगेटिविटी शो करते हैं। आप जानते हैं कि कौवा जो है उसको भी एक नेगेटिव पक्षी के रूप में देखा जाता है और हेमलॉक ट्री जो कि एक जहरीला पेड़ है ये भी नेगेटिविटी का प्रतीक है। लेकिन कवि ने इन दोनों को किस प्रकार से अपने मूड को बदलने के लिए, यानी कि उन्होंने किस तरीके से इन दोनों से भी पॉजिटिविटी ली। हमने देखा कि हेमलॉक ट्री और क्रो इन दोनों ने मिलकर, यानी कि क्रो जो था वो हेमलॉक ट्री पे बैठा था और उसके मूवमेंट से जो बर्फ़, जो स्नो नीचे गिरी, उससे कवि का मूड जो कि स्पॉइल्ड था वो एकदम चेंज हो गया, यानी कि इससे उनका दिन बच गया। तो कवि ने हमारे सामने एक जो मैसेज हमें देना चाहा है कि कैसे भी सर्कमस्टांसेस हों, उन सर्कमस्टांसेस को हम पॉजिटिव वे में ढाल सकते हैं। यानी कि नेचर जो है वो कोई भी चीज़ हमारे सामने पेश करता है, अगर हम उसको पॉजिटिव वे में लेना चाहें तो हम पॉजिटिविटी भी उसमें से ले सकते हैं। तो यही लेखक का, कवि का यहाँ हमारे लिए मैसेज है। So that's all for the poem dust of snow.